तीसरे चनल का मजदान साथ मई को एटा में तमाप्ट हो चुका है लोग के अंदर उत्तुकता है कि आखे वोटर है कि किस और वैटा है तो कि हमारे साथ है एटा के बरिष्ट पत्रकार इन लोगों ने अपनी आखों से चुनाब को देखा है और बारी की समझा है कि बोटर की लेकिन समाजबादी पार्टी के बीच में रही है लेकिन समाजबादी पार्टी के बीच में रही है पार्टी पिछले कई टर्म से यादव केंडियेट उतारती रही है जिससे बीजेपी का रास्ता बहुत आसान हो जाब पता इस बार मुझे लगता है अकलेस यादव में सोसल इंजिनिंग का और जो पीबीए का उनका फॉर्मूला था उसका सबसे नाया प्रयोग की आयटा हुआ है ज्यादा मत्दान का प्रिक्षट भी अच्छा है लगबग 60 प्रिक्षट के लगबग मत्दान हुआ है तो कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है कि जो लडाई है सपाव बीजेपी के बीच में है लेकर अगर मेरा पूछा जाए तो एडवांटेज बीजेपी को मिलता ज्यादा थे रहा है लिए नगा यह कि जी तरीके देखा गया था कि इस वार बौक घ्राइंट रहा है उसने किजी का ना तो घंडा उठाया है ना किजी के नारे लगाए ना किजी के समर्तन में बोला है बौकर साइलेंट रहा है कि पूर सब समस्था है और पिछले पांस स पार्टी नबने क्योंकि जो लोकल जगे है खास्तों से एक छोटी जगे है अगर किसी को मत्दान खुल के कर दिया या खुल के मालूम पड़ जाता है तो उसके आफ्र एफेक्स उठाने बढ़ते हैं तो यह कारण था कि मत्दाता फिल्कुल सांत रहा लेकिन बहुत जवरज लोगों ने किया कहां से हुआ तो मुझे लगता है अंत समय तक BJP के बड़े-बड़े नेताओं ने भी इस स्थी को भाप नहीं पाया और उसका कुछ थोड़ा सा लौस उनको हो सकता है लेकिन अगर पुछा जाए तो एडवांटेज बीजेपी के पच्छ में है बीजेप स्थी निकाल सकती है ऐसा आगर लोग कर रहे हैं यह है रागर दुदरिया इनों ने एक बहुत बड़ी बात कही है कि पीचे-पीजे बशरगात भी जेला है वही साब की बोट भी उसके कटा है उतके बाब भूती बीजेपी को कुछ एडवांटेज मिलका हुआ है आगे ल राम् को लाएंगे राम को लाएंगे ख्याजतार लोग भी बीजेपी की कह रहे है जो अम से लोगों से बत हुह कर दम लेका सेहर में ने चेहरी जो के रहे हैं को बीजेपी की बात कर रहे हैung का सेहरी दूर्ट सामय कि अन्ड पार्ट पाल्ट सिंग में इन रिज आने जो इनों ने चुनाव देखा है वंचिस और जाता हुए देवेश दी किस तरीके साफिक्टाप एक प्रिक्रियाए में इस वाद जो दोजाब चुनाव के चुनाव के प्रदूर्ट पालट यह दोजाती में जो सफ़रोट जो होता है, मसला तौल वो भी कम देखा जुटी बात यह हुई कि जो समाजबादी पार्टी के जो अच्रेश दियागा, उन्होंने एक्षियों किया, और पार्टी कम हुई से उन्होंने अपना प्रचार चाहा, जो की बीजेटी का जो पोड़ गोड़नागा और जिपने 2019 में सफ़रोटान की और जिटी बेज़ेटी के लम्मे मार्टें से उन्होंने जिटी बीजेश दूबरा जो बात जिल्चर बात हुई है, जो वर्तमान जो शांसर है, ने वर्तमान शांसर है, और जिट्जापनी उपी उनकी जो दो तन की इंकम मेंशिती लोग में वो इतनी ज्यादा थी कि लोग उनसे बहुत नाराज थे, उसके जो लोगों से इनकोटी थी, उसकी सिकायट कीए कि ये लोगों से बिसे नहीं, उसको लिखते भी आपी नाराजी लोगों में देखी थी, हाला कि बीजेपी पानफत ने बात में माफी भी मांगी और उस पानफत ने बात में देखी और मार्जन जीत का इतना कम है कि उटकिस करवट बैठेगा, ये कहने की कोई भी इस्टिती में नहीं है, हाला कि समाजवादी पार्टी की तरफ जो रोजान रहा है, वो मुसलिम का पूरा रोजान समाजवादी पार्टी के तरफ गया है, याद समाजवादी पार्टी के तरफ मूब हो गया है, तो ये जो खेल जो तरफ का हुआ है, वो जो एसा खेल दिल्चफ उसने मुकाबले को बना दिया है, ये पहली बार देखने हो को मिलगा है, जलिती भी कट कर जुआ है, बिल्कुल बीस्पा के लिए बड़ा चिंता का सबब है कि अगर ऐसा होता है, तो बस्पा को बिचार करना होगा कि अपना बोट कैसे दुबारा से बांद के रख पाए जी और इसी बज़े से ये जो फूरा जो सीट का जो आंकड़ा है, वो इस कदर फसा हुआ है, कि कौन जीतेगा ये कहना महुत मुस्किल है, कहां क्योंकि रो जीते कोई भी है, जो मार्जन है, वो इतना कम रहेगा कि लोग उसको अंदाजा नहीं लगा पाएंगे, कि क्या मार्जन पे लोग आप जित रहे हैं, यहां लडाई जो है, बहुत ही नजदीक होगी, लेकिन नेक होगी, यह देवेजी के अमचार क्योंकि नोंने चुना ब जीते को पर जो हमारे भी साथी कह रहे थे देवेशी थे राकिस बदर्जा जीते, जो दो बार के सांसत राजु बहिया है, जो इंका में सी देखने को मिली, निस्चे तोर पर कोई भी, एक्शली हुआ गया है, कि पिछले दो बार सफा ऐसा कंड़िट यहां पे नहीं दे जरूर बना, ऐसे में, दूसरी बात एहम यह है, कि जिस तरीके से लगातार जो दर साल में रहे, उन्होंने गोद गाया, उन्लिये हो, भाजपा सांसत नहीं लिए, वहां पे कार नहीं हुआ, अंदरूनी चीज रही, उसका साथ सबसे बड़ी एहम बात यह मानी गई, कि ज जाने से फरक नहीं पड़ता, उसको सरफ समाज़ादी पाट, तुमारा कहना है, कि जिस तरीके से यादव गया है, उनकी सबी खराब हो, ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन अपनी कहीं नहीं जिस तरीके से जो कारभाहिया पुरी प्रदेश में देखने को मिली, उस तरह लगा कि क कुछ कहरभाही नहीं हो जाए, कोई जास ने बढ़ जाया, ऐसा लोगों का मानना है, आपके अनुचार दर की बज़े से यादव बीज़ेपी में गया, उनको डर इस बात कहा था, कि और लोगों का कारभाही हूँ, मेरे खिलाबी कहरभाही नहीं जाए, लोगों का राजन एक है कि दिनाव में जो जास थे बातुटिए अनुचार दर क्या लोगों का रहा है, जो गज़ेपी में दर दीज़ेपी रव्यास असा पार दीच, क्का माल भी चाहा आए, कर बीज़ेपी हूँ देकर कहां आएगा तो अब ऐसे में सबादार यादब प्रतियासी आ रहे थे उसके बाद उन्हों न अपने प्रतियासी चेंज किया जो देवेश शाके को लड़ाया अलागे उससे ही चुनाबी के मुकाबला था उन्टैस्टिंग हो गया और चुनाब में काफी अच्छा लगा लेकिर मेरा मानना अपना यह है कि जो भी अंतर रहेगा वह काफी कम अंतर से रहेगा हाद जीत का कोई बड़ा अंतर नहीं है चाएं उंक किसी भी करवट गया सब्सक्राइब करेंगे आपने क्या है इस तरीके से सपा ने साक प्रत्यासी देखे राजी वगिया के लिए मुसीवत पड़ी करी और दूसरी बार जो प्रत्यासी थे सब्सक्राइब प्रत्यासी थे बार जोगों की नाराजकी वी कुछ समाज की इसलिए भी थी के वो खमय नहीं दे पाते ते मिन नहीं पाते श्रुट्री कारासी यह शुक है कि सबसे बड़ा सबसे बड़ा सवाल है कि संसद को टिकेट देने दोबारा टिक्ति मिला टीसा अटम उनका यह था जिससे उनको नुक्सान हुआ और उनकी बिकर घात का भी उनको काफी सामना करना तो अबसे बरा समाने के शांचत को जो है यहां ना रहना भी एक तारण बना है लगा तार तीसरी बार एक ही भी देपी राजी से लादी बजया बठेकित देना एक चुनाब में जो है तडी ल यह पूरा चुनाब मोदी जी के नाम पर बोट गया है और अगर बात की जाए एटा की तो एटा में जो सपाने सक्ट समाज के तरत्याशी को उतारा तो एक लंडे समय बाद जैसे कि महादी पक साख थे उनको उतारा गया था लगाता रोलों भी छेशेवाजीत प्राप्त क प्रत्याशी का चेहरावी नहीं नहीं देखा है कि इस पार मत्ला किया है लोगों से जानकारी यहां तक है करेंके टा का भिकास है प्रेंड जो अज भी चार्थ है कि अब तक रहे चो आब तक how लेगा घृएगा और इस वाड़ा सा बदलाव देखा जासकता है और जीत हर के बात कि जादा लंबा अकडा नहीं होगा थोड़ा बहुत तो यह है देवंतर इनके अमसार भी सुना अपको लूब है कहीं ना कहीं तो राजबी स्टिंग राजी राजी रहीया लोग के बीच में ना पोचने कि नाराज भी उनको सामना जेखना पड़ रहा है ह अब इसका करा इस तो रहा है इंसे स्टाने के दिद्धार मजय करें रहा है तो आफको के बाँसटर पार क्या अनवाब कि आएगा hu जी कि आप वारे जी निदर जी ज़ारी कार से कर अधिर जिटा होगाना है जो प्रद्धारी के लाप जबन को बाहरे एका मारे टावा है नीद दरखें जो अधिर में शेरा जाना दाक। कि अधित का जिए गजा नहीं धार ककी जांड़ है पुल मिलाकर जो हमारी बरिष्ट पत्रकारों के यहां के एका के पत्वार को बात हुई है, उनकी अलग-अलग राय तो जरूर हो तकती है, लेकिन सबने एक आपने एक राय में यही कहा है, कहीं ना कहीं, राजबी सिंग राजु वही अगर लोगों के बीच में ना पहुंचना, लगातार की जिवा तुरा मेरा में आना, एंटी कम्देंसी, और लोगों के बीच में कम्यूनिकेशन गैप एक बड़ा रीजन हो सकता है, अब ऑपिशेल तो चार जून को ही पता शमी कारी जिवारा में कारी त Carloैंग कारी है, और में ना लोगों में तूपकिवाए राजल वार में थेस्फिचर आना, एक बीचिता भARS इंए हो प्या आना, व्यां।